नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी चटनी, जिसे खाकर आपको मज़ा आ जाएगा। ये राइस के साथ भी अच्छी लगती है, खिचड़ी के साथ भी अच्छी लगती है, रोटियों के साथ, पराठों के साथ। खास बात यह कि आप इसे बनाकर 10 से 12 दिन तक रख सकते हैं फ्रिज में। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए आपको ओखली ले लेनी है। इसके अंदर दो कटे हुए प्याज, लहसुन डालनी है, 15 से 20 कलियाँ, तीन हरी मिर्ची, आधी इंच अदरक के टुकड़े को बीच से काट कर डाल देना है और इसे अच्छे से कूटना है। अब कैसे कूटना है, एकदम पूरा नहीं, थोड़ा सा दरदरापन रखना है। तो हल्के से इस तरह से कूटते जाएं और देख सकते हैं लहसुन भी अच्छे से बढ़िया सी कूट रही है, प्याज भी। तो यहाँ पर अच्छे से इसे कूटना है। आप इसे मिक्सर में भी दरदरा पीस सकते हैं, पर जो ये ओखली में स्वाद आता है ना, वैसा मिक्सर में नहीं आता है। ट्रेडिशनल वे से बता रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे दरदरा कूट कर तैयार कर लिया है। गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रख देंगे और इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच जितना तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा आधी चम्मच जीरा डाल देंगे। चटकना शुरू हो जाए तो ये जो हमने कूट के रखा था ना, प्याज, हरी मिर्ची, अदरक, इन सबको हम डाल देंगे। डालने के बाद इसे हमें अच्छे से भूनना है एक से दो मिनट तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे चलाती जा रही हूँ और भूनती जा रही हूँ। प्याज का कलर चेंज होता जा रहा है, लहसुन की बढ़िया सी खुशबू आ रही है। और देखिए एक से दो मिनट के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और आधी चम्मच धनिया पाउडर। अब इन मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी, एक चम्मच मसल कर हम डालेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। कसूरी मेथी डालने के बाद अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे एक टमाटर कटा हुआ और एक टमाटर पीसा हुआ। अब इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इसी तरह से चलाते हुए इसे हमें पकाना है। जो हमने टमाटर काट के रखा है तो वो जो टुकड़े हैं ना, उसे हमें देखिए बीच बीच में दबाते भी रहना है। इस तरह से मैश करते जाएं और अच्छे से मिक्स भी करते जाएं और करीब इसी तरह से चलाते हुए आपको ऐसे तीन से चार मिनट तक पकाना है। उसके बाद धनिया के पत्ते डाल देने हैं, फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। चटनी तैयार है। आप इसे एक जार में भरकर रख दीजिए दस से पंद्रह दिन। आप इसे ज़रूर खा सकते हैं जब भी मन करे, गरम करके खाएं, रोटी के साथ, राइस के साथ, खिचड़ी के साथ, कोई भी बाजरे की रोटी, इन सभी के साथ बहुत टेस्टी लगती है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.